गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज हम पढ़ेंगे 11th क्लास का पाठ, जिसका नाम है गलता लोहा। ठीक है, हमने पिछली कक्षा में इस पाठ को आपको पढ़ाकर समझाया है कि बताया था कि इस पाठ में क्या दिया गया है और साथ ही आपको होमवर्क मिला था कि आपको क्या करना है। आपको इस पाठ के शब्दार्थ अपनी कॉपी में नोट करने हैं, साथ ही पाठ का सारांश अपने शब्दों में लिखना है। आज हम जो समझेंगे वो है इस पाठ के प्रश्नोत्तर, जिन्हें आपको इस वीडियो के माध्यम से समझना है और अपनी कॉपी में नोट करना है। पहला प्रश्न है, कहानी के उस प्रसंग का उल्लेख करें जिसमें किताबों की विद्या और घन चलाने की विद्या का जिक्र आया है। धनराम उस अनेक छात्रों में से एक था जो एक साथ किताबों की विद्या और घन अर्थात काम करना भी सीख रहा था। लोहार का बेटा होने के कारण उसे अपने पिता के से व्यवसाय का प्रशिक्षण भी मिल रहा था। वह एक तरफ पढ़ाई भी कर रहा था और दूसरी तरफ अपने पिता के काम में हाथ भी बटाता था। उसे गणित समझ में नहीं आता था, जिसके कारण वह शिक्षक से मार भी खाता था। उसके शिक्षक भी उसके हाथों हाथों में औजार थमाकर काम सौंप जाते थे। प्रश्न क्रमांक दो, धनराम मोहन को अपना प्रतिद्वंदी क्यों नहीं समझता था? धनराम लोहार जाति का था और मोहन ब्राह्मण जाति का। प्रारंभ से ही धनराम के मन में जाति को लेकर यह बात बिठा दी गई थी कि वह नीची जाति का है और चाहे वह कितना ही क्यों ना पढ़ ले, काम उसे लोहार का ही करना है। मोहन पढ़ने में धनराम से कहीं अधिक तेज था, लेकिन इसी जातिगत हीनता के कारण धनराम मोहन को अपना प्रतिद्वंदी नहीं समझता था। प्रश्न क्रमांक तीन, धनराम को मोहन के किस व्यवहार पर आश्चर्य होता है और क्यों? एक दिन धनराम लोहे की मोटी छड़ को भट्टी में गलाकर उसे गोलाई में मोड़ने की कोशिश कर रहा था। एक हाथ से सणसी पकड़कर दूसरे हाथ से हथौड़े की चोट करने के बावजूद लोहा उचित ढंग से मुड़ नहीं रहा था। मोहन कुछ देर तक उसे काम करते हुए देखा, फिर अचानक हथौड़ी लेकर बड़ी आसानी से उसे मोड़ दिया। मोहन के इस व्यवहार पर धनराम को आश्चर्य होता है क्योंकि मोहन ऊंची जाति का था, एक ब्राह्मण होकर भी उसे लोहारगिरी का काम भी आता है। यह देखकर धनराम दंग रह जाता है। प्रश्न क्रमांक चार, मोहन के लखनऊ आने के बाद बाद के समय को लेखक ने उसके जीवन का एक नया अध्याय क्यों कहा है? तो जब मोहन गांव को छोड़कर पढ़ाई करने लखनऊ शहर पहुंचता है तब उसके जीवन का एक नया अध्याय शुरू होता है। लेखक ने ऐसा इसलिए कहा है क्योंकि अब उसे गांव से बाहर शहरी परिवेश का ज्ञान हुआ। यदि वह गांव में ही रहता तो अपनी आगे की पढ़ाई पूरी नहीं कर पाता। पारिवारिक मजबूरी के कारण उसे आगे की पढ़ाई करने शहर आना पड़ा और वहीं नई दुनिया से उसका परिचय हुआ। प्रश्न क्रमांक पाँच, मास्टर त्रिलोक सिंह के किस कथन को लेखक ने जबान के चाबुक कहा है और क्यों? तो धनराम ने धनराम के तेरह का पहाड़ा ठीक से सुना ना सुना पाने के कारण मास्टर त्रिलोक सिंह उस पर व्यंग करते हैं कि तेरा दिमाग तो लोहा, तेरे दिमाग में तो लोहा भरा है रे।
विद्या का ताप कहाँ लगेगा? इसमें इस कथन को लेखक ने जबान के चाबुक कहा है। मास्टर त्रिलोक से इस कथन से छात्र को शारीरिक नहीं बल्कि मानसिक चोट पहुँचती है। जाति को लेकर किए गए व्यंग्य से धनराम हीन भावना से ग्रसित हो आगे की पढ़ाई पूरी नहीं कर पाया। उसे ऐसा लगता है कि आगे चलकर उसे लोहार का काम ही करना है। प्रश्न क्रमांक छः, बिरादरी का यही सहारा होता है, किसने कहा? यह कथन पंडित बंसीधर ने लखनऊ के आए बिरादरी के युवक रमेश से कहा। किस प्रसंग में कहा है यह जो बात कही गई है यहाँ पर? तो बंसीधर को अपने बेटे मोहन के पढ़ाई को लेकर बहुत चिंता थी, क्योंकि गाँव में उसकी आगे की पढ़ाई नहीं हो सकती थी। ऐसे में जब शहर में बिरादरी के एक युवक रमेश ने उसे अपने शहर लखनऊ भेजने की बात की तो उन्हें लगा कि एक सहारा मिल गया। उन्होंने कृतज्ञता जताते हुए कथन कहा। किस आशय से क्यों कहा गया? मतलब ये प्रश्न, ये जो वाक्य था, बंसीधर के इस कथन का आशय यह यह था कि जाति बिरादरी के होने से लाभ होता है, मौके पर अपनी बिरादरी के लोग ही सहायता करने तैयार होते हैं। क्या कहानी में यह आशय, क्या कहानी में यह आशय स्पष्ट हुआ है? नहीं, कहानी में आशय स्पष्ट नहीं हुआ है। इसका कारण यह है कि शहर जाने के बाद मोहन की पढ़ाई बंद हो गई। रमेश उसी, उसकी आगे की पढ़ाई पूरी करवाने अपने साथ ले गया, लेकिन मोहन वहाँ जाकर नौकर बनकर रह गया। मोहन की प्रतिभा काम के बोझ के तले दब गई, दब कर रह गई। वहीं उसके पिता बंसीधर इसी भ्रम में जी रहे थे कि उनका बेटा पढ़ लिख कर एक अफसर बनेगा, गाँव लौटेगा। लेकिन मोहन ने अपनी वास्तविक स्थिति अपने परिवार वालों को नहीं बताया, क्योंकि वह उन्हें दुखी करना नहीं चाहता था। उनकी आँखों में एक सर्जक की चमक थी। कहानी का यह आ, कहानी का यह वाक्य किसके लिए कहा गया है? तो यह वाक्य मोहन के लिए कहा गया है। किस प्रसंग में कहा गया है? लेखक ने इस वाक्य को उस प्रसंग में कहा जब मोहन धनराम को मोहन धनराम को काम करते हुए देख रहा था। जब धनराम लोहे की मोटी छड़ को नहीं मोड़ पाया तो मोहन बिना किसी संकोच के बड़ी ही कुशलता से उसे मोड़ दिया। इसी अपनी सफलता से मोहन की आँखों में चमक आ गई। अगला प्रश्न है, यह पात्र विशेष के किन पहलुओं को उजागर करता है? तो इससे मोहन के चरित्र विशेषता की को उजागर करता है, जिससे यह पता चलता है किसी भी जाति का संबंध किसी खास व्यवसाय से नहीं होता। ब्राह्मण होते हुए भी यह लोहार का काम करने में जरा भी संकोच महसूस नहीं करता। प्रश्न क्रमांक यहाँ पे आ जाते हैं हम पाठ के आसपास। गाँव और शहर दोनों जगह पर चलने वाले मोहन के जीवन संघर्ष में क्या फ़र्क है? तो यहाँ पे आपने पढ़ा है इस पाठ को। गाँव और शहर दोनों जगहों पर चलने वाले मोहन के जीवन संघर्ष में बहुत हद तक समानता है। पहले जब उसे नदी पार कर, नदी पार कर स्कूल जाना पड़ता तब भी अनेक कठिनाइयों का सामना करना पड़ता था। बरसात के दिनों में नदी में पानी भर जाने के कारण कई दिनों तक स्कूल नहीं जा पाता था।
शहर आने के बाद उसके साथ नौकरों जैसा व्यवहार किया जाने लगा। उसकी पढ़ाई बीच में ही रुक गई। वह काम की तलाश में कारखानों और फैक्ट्रियों में चक्कर लगाने लगा। इस प्रकार उसका जीवन संघर्षमय हो गया। एक अध्यापक के रूप में त्रिलोक सिंह का व्यक्तित्व आपको कैसा लगा? अपनी समझ में उसकी खूबियों को और कमियों पर विचार कीजिए। एक अध्यापक के रूप में मास्टर त्रिलोक सिंह अपने बच्चों के साथ कठोरता के साथ पेश आते हैं। वह पढ़ाते समय इस बात का ध्यान रखते हैं कि हर बच्चा अच्छी तरह से पढ़े। इसके लिए वे मारने, डांट, सजा देने जैसे तरीकों का भी उपयोग करते हैं। वे एक परंपरागत शिक्षक थे। इसके विपरीत उन्हें, उनमें एक बात बुरी थी कि वे छात्रों के साथ जाति को लेकर भेदभाव करते थे। धनराम लोहार जाति का था, इसलिए वे उसके सही जवाब ना देने पर व्यंग करते हैं। मोहन उच्च जाति का था, इसलिए वे उन पर कुछ अधिक ही प्यार लुटाते थे। गलता लोहा कहानी का अंत एक खास तरीके से होता है। इस कहानी का अंत अन्य अंत भी हो सकता है। चर्चा कीजिए। कहानी के अंत में यह हम पर, हम यह सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि जाति विशेष को ध्यान में रखकर कोई काम किया जाना चाहिए या नहीं। मोहन पढ़ाई पूरी नहीं कर पाने के कारण खेती का काम संभाल लेता है, साथ ही वह लोहारगिरी काम भी बड़ी सफलता के साथ करता है। इसलिए यह स्पष्ट नहीं है, नहीं हुआ है कि उसे किस कार्य में रुचि है। साथ ही कहानी के अंत में उसके काम की प्रशंसा कर देता तो कहानी का अंत और भी अधिक रुचिकर होता। भाषा की बात यहाँ पे आप देख रहे हैं कि आपको कुछ शब्द लोह कर्म से संबंधित आपको बताना है कि लोहे में जब हम लोहार वाला काम करते हैं तो कौन कौन सी चीज़ें काम आती हैं। तो यहाँ धोकनी, दराती, सणसी, आफर और हथौड़ा। अगला प्रश्न है, पाठ में छांट कर जैसे कई संयुक्त क्रिया शब्दों का प्रयोग किया गया है, चुनकर लिखिए और अपने वाक्यों में प्रयोग कीजिए। तो यहाँ पे देख रहे हैं काट छांट, मोहन कांटेदार झाड़ियों को काट छांट कर साफ करना चाहता था, है ना। तो इस तरह से आपको क्या करना है। अगला जो प्रश्न है, बूते का प्रयोग बाल में तीन तीन स्थानों पर हुआ है। वृद्ध को वृद्ध को वृद्ध हो चले बंसीधर के बूते पर यह सब काम नहीं रहा। यहाँ पर एक इसका अर्थ है सामर्थ्य। तो दूसरे में क्या है, दान दक्षिणा के बूते पर किसी तरह का परिवार आधा पेट भर पाते थे। यहाँ बूते का अर्थ है सहारा या बल। जिस पर पुरोहिताई के बूते पर उन्होंने संघर्ष घर संसार को चलाया था, वह भी वह अब वैसे कहाँ कर पाते हैं। यहाँ पर बूते का अर्थ सहारा। यहाँ पे बूते का अलग अलग अर्थ दिया गया है। अब मोहन थोड़ा दही ला दे बाजार से, मोहन ये कपड़े धोबी को देते आ, मोहन एक किलो आलू ला दे। ऊपर वाक्य मोहन को आदेश दिए गए। इन वाक्यों में आप सर्वनाम का इस्तेमाल करते हुए, सर्वनाम सिंपल सी बात है कि यहाँ पे क्या करना है, नाम को हटा के आप, मैं, तुम इस तरह का प्रयोग करना है। देखिए, आप थोड़ा दही ला दें, आप एक धोबी को कपड़े दे आएँ, आप एक किलो आलू ला दें। तो ये था आपका पाठ, है ना। आपको क्या करना है, अब इस पाठ को याद कर आराम से सुंदर हैंड राइटिंग में लिखना है। जहाँ समझ में नहीं आएगा आपको पूछना है और याद करना है।